हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रंजू, वेलकम है आप सभी का मेरे किचन में। आज मैं आपके साथ तरी वाले चिकन की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये खाने में जितना टेस्टी लगता है, इसे बनाना उतना ही आसान है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए तो इस बहुत ही टेस्टी से और बहुत ही आसान से तरी वाले चिकन को बनाना शुरू करते हैं। Tari wala chicken बनाने के लिए हम सबसे पहले कुकर में तेल गर्म कर लेंगे। तो तेल को यहाँ पे हमें बहुत ही अच्छे से गर्म कर लेना है। उसके बाद हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। देख सकते हैं आप यहाँ पे तेल बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच हींग डाल देंगे। हींग ज़रूर डालिएगा। साथ ही में यहाँ पे मैंने तीन चार तेज़पत्ता डाल दिया है। दो लाल मिर्च डाल देंगे, दो हरी वाली इलायची डाल देंगे, तीन चार लौंग डाल देंगे और साथ ही में एक दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच शाही जीरा डाल देंगे, साथ ही में दस बारह काली मिर्च डाल देंगे। अब हम इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से भून लेंगे। देखिए सभी चीज़ें बहुत अच्छे से भून चुकी हैं। तो अब हम इसमें दो हरी मिर्च काट कर डाल देंगे। एक बार इसे मिला लेंगे। देख सकते हैं आप सभी चीज़ें बहुत अच्छे से भून चुकी हैं। तो अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने चार प्याज को इस तरह से रफली चॉप कर लिया है। इसे डाल देंगे, डालकर मिला लेंगे। अब हम प्याज को थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे। देख सकते हैं आप प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है, हल्का हल्का प्याज सॉफ्ट हो गया है। तो इसी स्टेज पे अब हम इस पर चिकन डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने Desi chicken लिया है, आप चाहे तो इस रेसिपी को बॉयलर चिकन से भी बना सकते हैं। मिला लेंगे इसे एक बार। अब हम इसे ढक देंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे पाँच से आठ मिनट तक कुक कर लेंगे। देख सकते हैं आप चिकन में से हल्का हल्का पानी निकलना स्टार्ट हो गया है। तो एक बार इसे मिला लेते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने चिकन को बहुत अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। डालकर इसे भी बहुत अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसे एक बार फिर से ढक देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक कुक कर लेंगे ताकि अदरक लहसुन जो है बहुत अच्छे से भून जाए। अब देख सकते हैं यहाँ पे अदरक लहसुन बहुत अच्छे से भून गया है और चिकन भी हल्का हल्का भूनना स्टार्ट हो गया है। पानी इसमें का बहुत अच्छे से सूख गया है। तो इसी स्टेज पे अब हम इसमें मसाला ऐड कर लेंगे। यहाँ पे मैंने ले लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, साथ ही में हम एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च।
एक चम्मच यहाँ पे चिकन मसाला डाल देंगे। आप किसी भी ब्रांड का चिकन मसाला ले सकते हैं। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। नमक डाल देंगे अपने स्वाद के अनुसार। सभी मसालों को डालकर एक बार बहुत अच्छे से मिला लेंगे। इसी स्टेज पे अब हम इसमें टमाटर भी ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को काट कर ऐड किया है। मिला लेंगे एक बार। फ्रेंड्स, अभी से ही चिकन में बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। एक बार इस तरह से चिकन बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। और देखिए चिकन देखने में भी कितना बढ़िया लग रहा है। अब हम इसे ढक देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे कुक कर लेंगे जब तक इसमें से तेल सेपरेट ना होने लगे। देख सकते हैं आप यहाँ पे चिकन में से तेल सेपरेट होने लगा है। तो एक बार इसे मिला लेते हैं। और यहाँ पे मसाला जो है बहुत अच्छे से भून चुका है। अब हम चिकन का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए इसमें एक लहसुन को इस तरह से छील कर ऐड कर देंगे। चिकन में एक बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर ऐड हो जाता है इस तरह से लहसुन को छील कर डालने से। देखिए तो मैंने इसे बहुत अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल देंगे। मैंने यहाँ पे ग्रेवी के लिए दो कप पानी डाला है। पानी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको जितनी ग्रेवी बनानी हो इसके हिसाब से पानी डाल लीजिएगा। और यहाँ पे एक बात का ध्यान रखिएगा कि हो सके तो गर्म पानी ही डालिएगा। गर्म पानी से चिकन का टेस्ट जो है वो कम नहीं होता है। ठंडा पानी डालने से चिकन का टेस्ट कम हो जाता है। तो हो सके तो गर्म पानी ही डालिएगा। अब हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड कर देंगे। डालकर इसे भी मिला लेंगे। अब यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्च डाल दिया है। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ पे चिकन को थोड़ा सा स्पाइसी बना रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें हरी मिर्च, लाल मिर्च दोनों ऐड किया है। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिएगा। अब हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और दो सीटी आने तक पका लेंगे। उसके बाद जब कुकर ठंडा हो जाएगा तब हम इसे खोलेंगे। चलिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे कुकर ठंडा हो चुका है। अब हम इसे खोल लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, तो कितना बढ़िया कलर आया है और यहाँ पे बहुत ही बढ़िया सा Tari wala chicken बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं चिकन की ग्रेवी कितनी बढ़िया लग रही है और बहुत ही शानदार सा चिकन यहाँ पे बना है। चिकन भी बहुत अच्छे से पक गया है। अब हम ऊपर से बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ऐड कर देंगे, डालकर मिला लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत ही टेस्टी सा Tari wala chicken बनकर तैयार है। ये जितना टेस्टी होता है इसे बनाना उतना ही आसान है। चलिए तो अब हम इसे सर्व कर लेंगे।
आप इस chicken को राइस के साथ, पराठे के साथ, रूमाली रोटी के साथ या फिर सिंपल चपाती के साथ सर्व कर सकते हैं। सबके साथ बहुत ही परफेक्ट जाता है ये। तो इस आसान से तरी वाले chicken को बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। I hope आप सभी को ये आज के तरी वाले chicken की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आई है तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसी तरह से नई नई रेसिपी के लिए मेरे चैनल पर बने रहिएगा। मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video.